What is the actual concept of possession in Islam? How it can be explained in the light of Islam and hadith? Possession में समझता हूँ, जिन possession होगा, अगर वाकी वही मुराद है तो, जिन क्या आदमी के पर कंट्रोल कर सकता है? ये कौन खतल करें? जिन एक आदमी को पर कर सकता है, ऐसा हुआ है और आज देखिए, बहुत सारे लोगों ने साइंस की फिल्म में होने की वज़े से इसका इंकार किया, लेकिन आज वो भी इसको मान रहे हैं और उन्होंने साइंस की एक, यहने पैरानॉर्मल आज उसको बोलने लगे हैं, उसको कर दो मान रहे हैं, एममान रह.